चुहों को अक्सर कीडों के रूप में देखा जाता है, लेकिन क्या आप जानते हैं कि वे वास्तव में आकरशक प्राणी है? इस वीडियो में हम चुहों के बारे में पांच और दिल्चस्क तथ्यों का पता लगाएंगे जो आप पहले नहीं जानते होंगे. उनकी तैरा की क्षमताओं से लेकर उनके लचीलेपन तक चुहे ये वास्तव में अद्भुद जानवर है. तो आईए इन अक्सर गलत समझे जाने वाले प्राणीयों के बारे में गहराई से जाने और जाने. और हमेशा की तरह इस तरह के और अधिक आकर्शक वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले. चुहे अत्यधिक बुद्धिमान प्राणी होते हैं और जटिल कार्य करने में सक्षम होते हैं. वे जल्दी से नए कौशल सीखने में सक्षम है और उन्हें कर्तब दिखाने के लिए प्रशिक्षित भी किया जा सकता है. दरासन चुहों को अक्सर उनकी बुद्धिमत्ता के कारण वैज्ञानिक प्रयोगों में इस्तमाल किया जाता है. चुहें उत्क्रिष्ट छलांग लगाने वाले होते हैं और हवा में 3 फीट तक छलांग लगा सकते हैं. वे 4 फीट तक शेतिज रूप से छलांग भी लगा सकते हैं. यह उन्हें महान परवतारों ही बनाता है और उन्हें अपने वातावर्ण में आसानी से नेविगेट करने की अनुमती देता है चुहों के दान्थ बहुत समवेदन शील होते हैं और वे अपने पर्यावरन का पता लगाने के लिए उनका उप्योग करते हैं उनके दान्थ भी लगातार बढ़ रहे हैं इसलिए उन्हें तेज और प्रबंधनिय लंबाई में रखने के लिए चीजों को कुतरना पड़ता है यही कारण है कि आप चुहों को लक्री या तार जैसी चीजों को चबाते हुए देख सकते हैं चुहों में गंद की उत्कृष्ट भावना होती हैं और वे इसका उप्योग अपने वातावर में घूमने, भोजन खोजने और अन्य चुहों के साथ संबाद करने के लिए करती हैं इनका उप्योग कुछ देशों में बारूदी सुरंगों का पता लगाने और तपेदिक जैसी बीमारियों के निदान के लिए भी किया जाता है चुहे सामाजिक प्राणी हैं और अन्य चुहों के आसपास रहना पसंद करती हैं दरासन अगर उन्हें बहुत लंबे समय तक अकेले रखा जाए तो वे अकेले और उदास हो सकते हैं उनके पास एक जटिल सामाजिक पदानुक्रम भी है और वे विभिन्न स्वरों, शारिरिक भाषा और गंध चेहनों के माध्यम से एक दूसरे के साथ समबाद करते हैं चुहे प्राकृतिक तैराक होते हैं और तीन मिनट तक अपनी सांस रोक सकते हैं वे सीवर पाइप और अन्य संकीर्न स्थानों में भी तैरने में सक्षम हैं जो उन्हें शहरी वातावर में जीवन के लिए उप्यूक्त बनाता है चुहो की याददाश्ट अच्छी होती है और वे भोजन और अन्य संसाधनों के स्थान को याद रखने में सक्षम होते हैं वे अपने पर्यावरन के ले आउट को भी याद रख सकते हैं और इस ज्ञान का उप्योग भूल भूलया और अन्य जटिन स्थानों में नेविगेट करने के लिए कर सकते हैं चुहों में स्पर्श की तीवर अनुभूती होती है और वे अपने वातावरन का पता लगाने के लिए अपनी मूचों का उप्योग करते हैं उनकी मूचे अत्यधिक समवेदन शील होती है और उन्हें हवा के दबाव में बदलाव का पता लगाने और तंब जगों से गुजरने की अनुमती देती हैं चुहे अत्यधिक लचीले प्राणी है और विभिन्न प्रकार के वातावरन में जीवित रह सकते हैं वे अपने परियावरन में बदलावों के अनुकूल धलने में सक्षम है और रेगिस्तान और जमे हुए टुन्रा जैसी कठोर परिस्थितियों में भी जीवित रह सकते हैं चुहे वैज्ञानिक अनुसंधान में महत्वपूर्ण है और उन्होंने चिकित्सा और मनोविज्ञान जैसे क्षेत्रों में कई महत्वपूर्ण खोजों में योगदान दिया है इन्हें मानव रोगों के लिए मौडल के रूप में उप्योग किया जाता है और अक्सर नई दवाओं की सुरक्षा और प्रभावकारिता का परीक्षन करने के लिए उप्योग किया जाता है यदि ये वीडियो आपको जानकारी पूर्ण और इंट्रेस्टिंग लगा हूँ तो कृप्या इसे लाइफ करें इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अधिक इंट्रेस्टिंग फाक्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही ऐसे अधिक जानकारी पूर्ण लेखों और वीडियो के लिए हमारी वेबसाइट पर आना न भूले देखने के लिए धन्यवाद मंड़ाचा वतीने आपले आभाद